हेलो जी, नमस्कार, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से hello upchar यूट्यूब चैनल और FESBOOK PAGE पर। साथियों, आज आपको एक ऐसी औषधि से रूबरू करवाने वाले हैं जिसको Ayurveda में रसायन माना गया है। अभी हम फील्ड में आए हुए थे एक औषधि का संग्रह करने के लिए, औषधियाँ इकट्ठी करने के लिए। तो हमारे पास देखिए वो औषधि है जिसको ashvgandha बोला जाता है। ashvgandha कलेक्ट करने के लिए आए थे। देखिए हमने ashvgandha की कुछ जड़ें ली है, तो सोचा आपको भी इसके बारे में बता दिया जाए ताकि आप भी इस औषधि का फ़ायदा उठा सके। तो साथियों देखिए, अभी बहुत सारे हमने प्लांट उखाड़ भी लिए हैं और कुछ उखाड़ने भी बाकी हैं। और जो प्लांट आज हम बताने वाले हैं वो है ashvgandha. आपने काफ़ी बार इसका नाम भी सुना होगा, आपने शायद प्रयोग भी किया होगा। मार्केट में ashvgandha के कैप्सूल भी आते हैं, पाउडर भी आता है, टेबलेट भी आती है, सिरप भी आते हैं। तो अलग-अलग फॉर्म में इसके मार्केट में अवेलेबल रहते हैं। तो आज हम आपको बताने वाले हैं कि आप अपनी बीमारियों को कैसे ashvgandha से ठीक कर सकते हो। तो साथियों देखिए, हमने इसकी जो जड़ें होती है ना, सबसे पहले आपको पहचान बता देता हूँ। जो ये प्लांट है ना ashvgandha, आपको नॉर्मली रेगिस्तान इलाके में जहाँ पर खाली प्लॉट वगैरह पड़े हैं वहाँ पर बड़ी आसानी से मिल जाता है। लेकिन आपको लेना कौन सी जगह है से है जहाँ पर ज़्यादा प्रदूषण ना हो, मान लो कोई फैक्ट्रियाँ आसपास में ना हो, रोड के किनारे के आसपास का आपको ashvgandha नहीं लेना है। मान लो शहर का, गांव का गंदा पानी जहाँ पर इकट्ठा होता है वहाँ पर अगर ये औषधि खड़ी हो तो वो गुणकारी नहीं होती, वो हमें नहीं लेनी है। तीसरा, आपको शमशान घाट जो होता है उसके एरिए में जो जड़ी बूटी होती है वो हमें नहीं लेनी होती। Ayurveda में साफ-साफ इन औषधियों को लेने से मना किया गया है। आप बढ़िया खेतों से जड़ी बूटी लीजिए, पहाड़ों से लीजिए, अगर स्वच्छ जगह है, मान लो पानी मीठा लगता हो, वातावरण शुद्ध हो, तो वहीं की औषधि गुणकारी और उत्तम रहती है। तो इसकी पहचान कर लीजिए। पहचान देखिए, इसके पत्ते लगे होते हैं। इसके वैसे तो काफ़ी सारे प्रयोग हैं, लेकिन तीन चार प्रयोग आपको बता देता हूं ताकि आप भी इसका प्रयोग करके अपनी बीमारियों को ठीक कर सकते हो। इसके पत्ते अलग काम में आते हैं। आज हम बताने वाले इसकी जो जड़ें होती हैं ना, देखिए इसकी जो जड़ें हैं छोटे-छोटे इस पर फ्रूट भी लगते हैं लाल कलर के। देखिए पहले हरे होते हैं और पकने के बाद लाल हो जाते हैं और ऊंचाई बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। और देखिए इस प्रकार से प्लांट होता है, आप एक बार नज़दीक से देख लीजिए। इसके पत्ते इस प्रकार से होते हैं और इसकी जो जड़ें हैं ना, खासकर यही ज़्यादा इस्तेमाल में ली जाती है। मार्केट में आपको nagauri ashvgandha के नाम से मिल जाता है। और मैं तो आपको बोलूँगा, आपको अगर ashvgandha का प्रयोग करना है तो मार्केट वाला जो पिसा पसा पाउडर होता है ना, वो मत लेकर आओ। कुछ कंपनियां जो भरोसेमंद है, जो बढ़िया बनाती है, लेकिन हर कंपनी बढ़िया नहीं बनाती। मैं किसी का नाम नहीं लेना चाहूँगा, लेकिन मैं तो ये कहूँगा साबुत ashvgandha ज़्यादा पुराना भी नहीं होना चाहिए। कई बार क्या आता है, पंसारी आयुर्वेदिक स्टोर वाला हमें दो तीन साल पुराना ashvgandha दे देते हैं जिसमें घुन लगा होता है, उसमें जो गुण होने चाहिए वो नहीं होते हैं। तो हमें कोशिश करनी है अपने फील्ड में जाइए और फील्ड में अपने हाथों से उखाड़ करके इस औषधि को लेकर आइए। अब बताता हूँ इसका प्रयोग आप कैसे कर सकते हो। अगर किसी भी भाई बहन को कमर में दर्द रहता हो, घुटने में दर्द रहता हो, कमर में जकड़न हमेशा बनी रहती हो, डिस्क बल्ज हो गई हो, डिस्क के अंदर गैप आ गया हो, या फिर आपकी पूरी रीढ़ की हड्डी में दर्द रहता हो, चाहे सर्वाइकल रीजन में, बीच वाले मिडल बैक में, लोअर बैक में, कुल्ले के ज्वाइंट में, कंधों में, कहीं भी बॉडी के अंदर दर्द रहता हो, तो आप ashvgandha का प्रयोग कीजिए। वो भी बताऊंगा कैसे प्रयोग करना है। अगर किसी को एंजाइटी की प्रॉब्लम हो, नींद ना आती हो, हमेशा दिमाग में स्ट्रेस बना रहता हो, सोते वक्त सौपन ज़्यादा, सपने ज़्यादा आते हो, तो उसके लिए भी ashvgandha बहुत बढ़िया है। किसी का कोलेस्ट्रॉल बढ़ा हुआ हो, हड्डियों को मजबूत करने के लिए, मांसपेशियों को मजबूत करने के लिए, नसों को मजबूत करने के लिए बहुत ही फायदेमंद है ashvgandha की जड़। और अगर कोई मेरे भाई बहन दुबला पतला है, कमज़ोर है, आलस बना रहता है, स्टेमिना नहीं है, तो वो भी ये ashvgandha का प्रयोग करके हष्ट पुष्ट हो सकता है। तो साथियों, आपको करना क्या है, ये जड़ें आपको मिल जाए तो अच्छे से इसको धो करके अपने घर पर सुखा लीजिए। सुखाने के बाद छोटे छोटे पीस इसके कर लीजिए और बिल्कुल अमाम दस्ते में कूट कर मिक्सी में इसे अच्छे से ग्राइंड करके के कपड़ छान कर लीजिए। बिल्कुल बारीक महीन पाउडर इसका बना लीजिए और एक डिब्बे में भरकर रख लीजिए। अभी जिनको जोड़ों में दर्द रहता है, कमज़ोर है, शारीरिक कमजोरी है, मर्दाना कमजोरी है, इम्यूनिटी नहीं है, तो उसके अंदर आपको करना क्या है, आधा चम्मच ashvgandha का पाउडर सुबह शाम खाना खाने के एक घंटे बाद दूध के साथ सेवन करना शुरू कर दीजिए। पंद्रह दिन में आपको अपनी बॉडी के अंदर चेंज आना शुरू हो जाएगा और आप लगातार तीन महीने तक इसका प्रयोग कर सकते हो। ये तो होगा ashvgandha दूध के साथ। जो दूध के साथ नहीं ले सकते उनके लिए दूसरा अनुपान बता देता हूँ। आधा चम्मच ashvgandha पाउडर और दो चम्मच शहद। गर्मियों में एक चम्मच ले सकते हो, सर्दियों में दो चम्मच शहद का लेना है। अच्छे से मिक्स करके उसको चाट लेना है खाना खाने के एक घंटे बाद, सुबह भी और शाम भी। और इसको लेने के एक घंटे तक आपको कुछ भी नहीं खाना है, कुछ भी नहीं पीना है, इसको अपनी बॉडी के अंदर कार्य करने देना है। तो आप देखेंगे पंद्रह से बीस दिन के अंदर आपकी बॉडी के अंदर चेंज आएगा, आपको आलस नहीं रहेगी, थकान रहेगी, काम करने में आपका मन नहीं रहेगा और काम करते वक्त थकावट महसूस आपको बिल्कुल भी नहीं होगी। और महिलाओं के लिए बहुत ही बढ़िया है जिनको कमर में दर्द रहता है, कई बार प्रेगनेंसी के बाद कमर में दर्द शुरू हो जाता है। दूध को बढ़ाने के लिए ashvgandha शतावर का प्रयोग किया जाता है महिलाओं के लिए, जो गर्भवती महिलाएं उनके लिए भी। और गर्भवती महिलाएं अपने डॉक्टर की सलाह पर इसको सेवन कर सकती है, अदरवाइज इसका सेवन ना कीजिए तो बेहतर रहेगा। और दोस्तों, वरना नॉर्मल आदमी इसका आसानी से प्रयोग कर सकते हैं, कोई इसका साइड इफेक्ट नहीं है और बहुत ही गुणकारी औषधि है, Ayurveda में बहुत ही बढ़िया मानी गई है। और आप इसका प्रयोग कीजिए और फ़ायदा उठाइए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिए ताकि ये जानकारी हर घर तक पहुंच सके। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में नई इन्फॉर्मेशन के साथ, तब तक के लिए जय श्री राम।